हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो दोस्तों आज आपका यूपी शिक्षक भर्ती परीक्षा जिसको हम बोलते हैं super TET, तो super TET notification को लेकर एक अपडेट आज आया है कि कब आपके जो है फॉर्म फिलअप भरे जाएंगे, जिसके अंदर आपके पैंतालीस हजार शिक्षक भर्ती पद की बात की गई है। उन्होंने जो है क्लियरली बताया है कि पैंतालीस हजार जो है वो शिक्षक भर्ती परीक्षा निकलने वाली है बेसिक शिक्षा, बेसिक विभाग में, और उच्च माध्यमिक में मतलब अलग से जो है उन्होंने बताया। तो वो सारी डिटेल आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, कब से आपके फॉर्म भरे जाएंगे और कब आपकी एग्जाम डेट हो सकती है और कब आपकी जो वैकेंसीज का पूरा प्रोसेस क्या है। उसके अलावा साथ में आपका यूपी टेट जो है, तो टेट आपका आ, पहले होगा या बाद में होगा, कब तक उम्मीद है कि यूपी टेट आपका कब तक होगा, उसके साथ में होगा या उससे पहले होगा, वो सारी जानकारी आज की इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए और अगर आप नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, उसके साथ में जुड़ जाओ, चैनल के साथ में जुड़ो, सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लो ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, क्योंकि अब टेट और super TET की क्लासेस आपकी स्टार्ट होने वाली है इसी यूट्यूब चैनल पर जो आप देख रहे हैं, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो और यहाँ पर आपको सारी क्लासेस मिलती रहेंगी, सारा जो है कंटेंट आपको यहाँ पर मिलेगा। उसके साथ साथ आज जितनी भी अपडेट होंगी वो सारी अपडेट आपको यहाँ पर मिलती रहेगी, इसलिए आप अपडेट और क्लासेस अगर पूरी तैयारी आप कंप्लीट करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आपकी जानकारी है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये आज की ही न्यूज़ है, आज की न्यूज़ की अभी की न्यूज़ है। अगर आप यहाँ पे ध्यानपूर्वक देख पा रहे देख पा रहे हैं, आप पढ़ सकते हैं इसको, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये नौ मिनट पहले की न्यूज़ है और लखनऊ के न्यूज़पेपर की न्यू, न्यूज़ है और न्यूज़पेपर है आपका दैनिक दैनिक भास्कर वाला न्यूज़ है ये, है ना। तो ये जो है यहाँ पे अगर देखेंगे नौ मिनट पहले की न्यूज़ है, यानी कि बिल्कुल ताज़ा लेटेस्ट न्यूज़ है अभी की आपकी। तो ये पूरी खबर यहाँ पर आपको दिखाएगा नहीं, क्योंकि ये पैसे मांगता है आपसे, क्योंकि ये पेड वो है आपका ऐप। तो मैंने इसके स्क्रीनशॉट लेके रख रखे हैं, मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखा देता हूँ। मैंने पूरे स्क्रीनशॉट इसके ले लिए थे अपना जो उसमें फ़ोन वाले ऐप में अपने। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे ध्यानपूर्वक तो पैंतालीस हजार बेसिक शिक्षा विभाग में सहायक अध्यापक, आठ हजार माध्यमिक शिक्षा विभाग में सहायक अध्यापक और प्रवक्ता, पैंतीस सौ उच्च शिक्षा विभाग में सहायक आचार्य। मैं आपको शुरू से दिखाता हूं कि शुरू से कहानी क्या थी आपकी सारी। देखिए यहां से आप शुरू से पढ़िए तो यहाँ पे आपको दिखेगा यूपी में दिसंबर तक डेढ़ लाख पदों पर भर्तियां होंगी आपकी। टीचर की पैंतालीस हजार वैकेंसी और उसके आगे लिखा है सिपाही भर्ती की दोबारा परीक्षा के लिए करना होगा इंतजार, जो यूपी पुलिस का पेपर आपका कैंसिल हो गया था। ठीक है, ये पांच मिनट पहले ही मैंने स्क्रीनशॉट लिया था, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा पांच मिनट पहले। ठीक है, इसके बाद आगे इन्होंने बहुत सारी चीजें बता रखी है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे यूपी में सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे युवाओं के लिए खुशखबरी है। प्रदेश सरकार दिसंबर तक करीब डेढ़ लाख पदों पर वैकेंसी निकालेगी और सीएम योगी आदित्यनाथ की सख्ती के बाद सभी विभागों में भर्ती के प्रस्ताव तैयार हो रहे हैं। भर्ती आयोग नोटिफिकेशन जारी करने की तैयारी में है। उसके अलावा नीचे बहुत सारी और भी डिटेल थी जो दूसरे एग्जाम से रिलेटेड है, तो टीचिंग एग्जाम से रिलेटेड थी नहीं, तो वो आपको जानने की जरूरत नहीं है। जैसे यहाँ पर है आपका यूपीएसएससी निकालेगा इक्कीस हज़ार पद। तो इक्कीस हज़ार यहाँ पे जैसे चिकित्सा विभाग में है, राजस्व विभाग में है, राज्य कर विभाग में है, लेकिन ये आपसे रिलेटेड नहीं है, है ना, क्योंकि आप टीचर हैं। इसी प्रकार से जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में दस हज़ार वैकेंसी निकाल रहा है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है आपका माध्यमिक शिक्षा विभाग में एल टी ग्रेड की आपकी छः हज़ार पद हैं, साढ़े तीन सौ राजकीय महाविद्यालयों में सहायक आचार्य के पद हैं, साढ़े तीन तीन सौ पचास जो है सहायक अभियंता और दो सौ प्रादेशिक सेवा सर्विस के हैं। तो ये पद हैं आपके, लेकिन ये पद आपके रिलेटेड नहीं है, आपका जो रिलेटेड है वो यही वाले हैं आपके कि पैंतालीस हजार तो बेसिक शिक्षा विभाग में सहायक अध्यापक की है और आठ हजार माध्यमिक शिक्षा विभाग में सहायक अध्यापक और प्रवक्ताओं की है, पैंतीस सौ आपके उच्च शिक्षा विभाग में सहायक आचार्य की है। तो यहाँ पे अगर हम मैं और इसको डिफाइन करूँ तो सिंपल भाषा में यह है कि आपकी प्राइमरी और जूनियर की वैकेंसीज अलग-अलग आएंगी। तो बीएड वाले और डीएलएड वाले, डीएड वाले सभी के लिए फायदेमंद फायदा होने वाला है, किसी को भी निराश नहीं किया जाएगा। यहाँ पर सभी के लिए भर्ती आने वाली है। अभी इन्होंने सिर्फ इतना लिखा है, बोल रहे हैं कि दिसंबर तक भर्ती का आ, सोच रहे हैं, तो अब जल्दी तो नहीं होगा, जो कि मेरा आंकड़ा था जो मैंने आपको पहले भी बताया है कि जल्दी नहीं हो पाएगी, क्योंकि अभी अगर आयोग बना है और उसके जो पुराने एग्जाम्स हैं जो रुके हुए हैं, पहले वो प्रक्रिया जारी की जाती है, उसके बाद में नए एग्जाम का जो है तैयारी होती है। तो इसलिए अगर आपको ये लग रहा था कि अभी जुलाई अगस्त में ही आपका Notification आपको देखने को मिल जाएगा, मैं आपको अप्रैल से कहते आ रहा हूँ कि जुलाई अगस्त में तो नहीं दिखेगा, क्योंकि इतनी जल्दी काम होता नहीं है भाई। सरकार है तो उसके पास एक ही काम थोड़ी है, और भी बहुत सारे काम रहते हैं। तो Notification का अंदाजा जो मेरा था, मैंने यही कहा था कि इस ईयर के लास्ट तक ही आएंगी, सेम वही चीज़ हमें देखने को मिल रही है। लेकिन इसमें मैं अभी ये कहना चाहूँगा आपसे कि अगर लास्ट के ईयर में आएगी तो तैयारी आपको अभी से करनी पड़ेगी, अगर अभी से नहीं करी तो आएगी वैकेंसी और चली जाएगी। कहते हैं बारिशें आ भी गई और चली भी गई लेकिन साजन नहीं आया, है ना। तो वही चीज़ होने वाली है आपके साथ, वैकेंसी आएगी भी और चली भी जाएगी, लेकिन आपके लिए कोई फायदा होगा नहीं, क्योंकि अगर तैयारी नहीं हुई तो एक महीना दो महीना में भैया super TET कोई हलवा तो है नहीं कि एक महीने दो महीने में आप कर लोगे तैयारी। इसके लिए आपको लंबा समय लगाना पड़ेगा, क्योंकि इतना बड़ा सिलेबस होता है, इतना बड़ा कंटेंट है, आप सबको पता है। सिलेबस का अलग से बनाएंगे वीडियो अभी और पूरा डिटेल में आपको समझाऊंगा क्या क्या आता है पेपर में, उसकी अलग वीडियो बनेगी। तो इसमें आपको तैयारी में लंबा समय चाहिए ही होता है, ये कोई छोटा एग्जाम तो है नहीं। अगर बहुत अच्छा स्टूडेंट भी है पढ़ने में तो छः महीने लगते हैं आपको तैयारी में, इसीलिए अगर आपसे अभी से देखोगे तो छः महीने हैं आपके पास, देखा जाए तो आपको तैयारी अभी से करनी पड़ेगी। इसीलिए मैं खुद ही जो है क्लासेस स्टार्ट कर रहा हूँ यहीं यूट्यूब पे ही, तो सारी चीज़ें आपको मिलती रहेगी, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। और यूपी टेट की अगर बात करें तो यूपी टेट आपका जो मेरा आंकड़ा है अभी इसमें इसमें नहीं बताया उन्होंने, यूपी टेट का कोई जिक्र नहीं था। लेकिन यूपी टेट का जिक्र क्यों नहीं था इसमें मैं आपको बता दूं, क्योंकि यूपी टेट शिक्षक भर्ती नहीं है, यूपी टेट है पात्रता परीक्षा। तो इसलिए यूपी टेट का Notification ये नहीं निकालेगा आयोग, यूपी टेट का मसला अलग ही है, लेकिन रिलेटेड है तो निकालना पड़ेगा पहले। यूपी टेट आपका पहले होगा, फिर बाद में आपकी शिक्षक भर्ती। तो यूपी टेट की अगर मैं बात करूं, अक्टूबर नवंबर के आसपास आपका यूपी टेट देखने को मिलेगा आपको, जो मेरा आंकड़ा है।
और मुझे लगता है मैंने जितनी बार भी प्रिडिक्शन किया है पहले भी, वो लगभग लगभग कुछ दिन का अंतर होता है, लेकिन सही बैठ जाता है। तो मुझे जो लग रहा है यूपी टेट की तैयारी भी आपको करनी चाहिए और जो super TET की तैयारी कर रहा है उसको तो यूपी टेट की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, क्योंकि यूपी टेट की तैयारी उसी में हो जाती है, है ना। सिलेबस जो होता है, मतलब यूँ समझ लो यूपी टेट जो है वो super TET का छोटा भाई है, तो छोटा भाई तो अपने आप ही निकल जाएगा जब बड़े भाई की तैयारी कर रहे होंगे। तो दोनों की तैयारी हम लेके चलेंगे, प्रीवियस पेपर अलग-अलग लगाने पड़ेंगे दोनों के, तो टेंशन की बात नहीं है, दोनों चीज़ें होंगी। और आपके लिए खुशखबरी है, ये बहुत अच्छी खबर देखने को मिल रही है, क्योंकि इतने सालों से सूखा पड़ा है टीचिंग के फील्ड में, अब लग रहा है कि आपका काम जो है जल्दी-जल्दी हो रहा है अब। तो इसलिए आप लोग भी अपनी मेहनत जारी रखो, बेहतरीन तैयारी करो, क्योंकि हल्की तैयारी में काम होना नहीं है। कंपटीशन आपका बहुत अच्छा वाला होने वाला है, क्योंकि टीचरों की कमी नहीं है, मतलब बीएड डीएलएड करे हुए लोगों की कमी नहीं है। फॉर्म बहुत भयंकर भरे जाएंगे अच्छे खासे, तो इसलिए कंपटीशन भी अच्छा होगा, मेरिट भी अच्छी जाएगी, इसलिए आपको तैयारी बेहतर करनी ही पड़ेगी। तो इसलिए मेहनत करते रहो, बाकी हम साथ में आपके सपोर्ट में रहेंगे। जितनी चीज़ें होंगी आप पूछ सकते हैं, कमेंट करके अभी भी पूछ सकते हैं, जो भी सवाल हैं आपके अगली वीडियो में आपके सवालों के जवाब दिए जाएंगे। चलिए वीडियो को लाइक शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि यहाँ पर आपको सारी चीज़ें मिलती रहेंगी। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आपको। बाय बाय, टेक केयर।